Supply chain management Kya Hai? Supply chain management के द्वारा किसी भी वस्तु और सर्विस को उसके बनने से पहले प्लानिंग से लेकर उस वस्तु के पूरी तरह से बन जाने तक और उसके बाद उस वस्तु को कस्टमर तक पहुंचाने के दौरान सभी एक्टिविटीज को Supply Chain Management कहा जाता है। इस मैनेजमेंट से सभी एक्टिविटी पर बारीक से नजर रखी जाती है ताकि कहीं कोई गड़बड़ी ना हो जाए। एक तरह से देखा जाए तो Supply Chain Management इन सभी चीजों को आपस में जोड़ता है, यानी कि उस वस्तु को बनने से बनने के लिए लगने वाले रॉ मटेरियल, फिर मैन्युफैक्चरिंग में जाना, उसके बाद उसका लॉजिस्टिक और एंड यूजर तक पहुंचना, उसके बाद अगर प्रोडक्ट में कोई डिफेक्ट है तो वापस कंपनी तक आना, ये सभी चीजों को आपस में जोड़ती है supply chain management. Supply chain management में इंडिविजुअल ऑर्गेनाइजेशन से जुड़ा होता है, ऑर्गेनाइजेशन रिसोर्सेज से जुड़े होते हैं, रिसोर्सेज टेक्नोलॉजी से जुड़ा होता है और टेक्नोलॉजी एक्टिविटी से जुड़ा होता है। ये सभी मिलके एक सर्किल बनाते हैं और उस तरह से एक फाइनल प्रोडक्ट बन के तैयार होता है कस्टमर के लिए। अगर इसमें से कोई भी चीज अपनी जगह पे सही तरीके से काम नहीं कर रही तो गलती की संभावना बढ़ जाती है। या यूं कहें कि Supply Chain Management का निर्माण ही इसलिए किया गया है ताकि किसी वस्तु और सर्विस को उस प्लानिंग से लेकर मैन्युफैक्चरिंग, डिस्ट्रीब्यूशन, स्टोरेज और उस फाइनल प्रोडक्ट को सीधा उपयोगकर्ता वाले कस्टमर तक पहुंचाने के लिए किया जाता है। किसी भी वस्तु और सर्विस को बनाने से पहले उसकी प्लानिंग की जाती है, फिर प्लानिंग के बाद उस वस्तु में लगने वाले रॉ मटेरियल का जुगाड़ किया जाता है, यानी कि इकट्ठा किया जाता है। रॉ मटेरियल को मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में डाला जाता है, जहां से एक फाइनल प्रोडक्ट बनके तैयार होता है। इस प्रोडक्ट को इन्वेंट्री यानी गोदाम में रखा जाता है और वहां से इसको ट्रांसपोर्ट से दूसरे अलग-अलग शहरों में भेजा जाता है, जहां पर मौजूद डिस्ट्रीब्यूटर इस प्रोडक्ट को अपने एरिया के छोटे-छोटे रिटेलर्स पर भेजते हैं और रिटेलर से एंड यूजर यानी कि ग्राहक खरीद कर उपयोग करता है। उसके बाद भी अगर प्रोडक्ट में कोई डिफेक्ट आ जाता है या प्रोडक्ट एक्सपायर हो जाता है तो उसको कंपनी तक पहुंचाने के लिए भी Supply Chain Management का इस्तेमाल किया जाता है। यहां पर Supply Chain Management की पूरी प्रोसेस कंप्लीट हो जाती है। अब बात करते हैं कि कंपनियां आखिर Supply Chain Management पर इतना फोकस क्यों करती हैं और इस फॉर्मूले का, इस प्रोसेस का इस्तेमाल क्यों करती हैं। सबसे बड़ी बात होती है कंपनी में जो प्रोडक्ट बनता है उसकी कॉस्ट कम हो जाती है और फालतू का रॉ मटेरियल नुकसान होने की संभावना कम हो जाती है।
साथ ही एक अच्छा प्रोडक्ट कस्टमर तक सही टाइम पर पहुंच जाता है और कस्टमर का जो फीडबैक है वो कंपनी के लिए प्रॉफिटेबल होता है। साथ ही इन सभी प्रोसेस में फाइनल प्रोडक्ट की पूरी अच्छी तरीके से ट्रैकिंग भी हो जाती है, जिससे कंपनी को कोई भी प्रोडक्ट नुकसान नहीं उठाना पड़ता। जब प्रोडक्ट सही टाइम पर कस्टमर तक पहुंचता है तो वो जो भी पैसे खर्च करता है उस प्रोडक्ट को खरीदने के लिए, वो पैसा सही टाइम पर कंपनी तक पहुंच जाता है, जिससे कंपनी भी रॉ मटेरियल को सही टाइम पर खरीद लेती है। तो यहां पर पेमेंट का आदान प्रदान भी काफी स्मूथली चलता रहता है। इससे एक फायदा और हो जाता है, जिससे कंपनी को पता चल जाता है कि कितना प्रोडक्ट उसको बनाना है मार्केट में भेजने के लिए और कितना उसको गोदाम में रखने के लिए बनाना है। इस तरह से सभी चीजों पर अच्छी तरीके से ट्रैकिंग कंपनी की रहती है, ताकि कभी ऐसा ना हो कि ज्यादा प्रोडक्ट बन के गोदाम में रखा रहे और मार्केट में कस्टमर तक प्रोडक्ट पहुंच ही ना पाए और वहां पर शॉर्टेज हो जाए। इस सब की पूरी प्लानिंग, इस सब की पूरी प्लानिंग supply chain management के अंतर्गत ही आती है। इसीलिए कंपनियां supply chain management का पूरा प्रोसेस अच्छी तरीके से फॉलो करती हैं। Supply chain management में आने वाली पांच चीजें जो कि बहुत ही प्रमुख है, supply chain management को ये पांच चीजें इंपॉर्टेंट बनाती है, जैसे कि प्लानिंग और strategy, source of raw material, service and manufacturing of product, logistic return और एक्सपायरी और डिफेक्टिव प्रोडक्ट रिटर्न। इन सभी चीजों पर supply chain management का पूरा कंट्रोल होता है। आइए जानते हैं इसके की परफॉर्मेंस इंडिकेटर के बारे में, जो कि supply chain management में काफी ज्यादा फेमस है। इन बातों से पता चलता है कि supply chain management अच्छी तरह से काम कर रही है। जैसे कि आपका cash to cash cycle time से चलता है, यानी आप रॉ मटेरियल सही टाइम से खरीदते हैं, पेमेंट सही टाइम से करते हैं और आपका जो भी प्रोडक्ट मार्केट में जा रहा है उसकी पेमेंट भी आपको सही टाइम से मिलती है। परफेक्ट ऑर्डर रेट, यानी कि जितना ऑर्डर आपका मार्केट में बनता है उतना ही प्रोडक्ट आप मार्केट में भेज रहे हैं, जो कि एक अच्छा इंडिकेटर है किसी भी कंपनी के लिए। Customer order cycle on time, यानी कस्टमर को उसकी डिमांड के हिसाब से प्रोडक्ट उसके पास तक पहुंच जाता है। आपके कंपनी का जो गोदाम है उसमें भी ज़्यादा प्रोडक्ट इन्वेंट्री में रखा नहीं रहता, यानी कि ओवरलोड नहीं रहता।
आपको पता चल जाता है कि आपका प्रोडक्ट में क्या डिफेक्ट है और किस लिए रिटर्न आ रहा है। तो यहाँ पर रीजन ऑफ रिटर्न भी पता चल जाता है और आपका जो लॉजिस्टिक है वो किस तरीके से प्रोडक्ट को सही टाइम पे पहुंचा रहा है, इसकी भी आप ट्रैकिंग कर लेते हैं। तो ये था Supply Chain Management, जो कि ये सारी प्रोसेस से बना हुआ है और इसका मूल उद्देश्य यही है कि कंपनी को प्रोडक्ट की जो कॉस्ट है वो कम पड़े और साथ ही डिफेक्टिव मटेरियल कम से कम उसका निकले, यानी कि डिफेक्टिव प्रोडक्ट कम से कम निकले, साथ ही कस्टमर तक सही टाइम पर प्रोडक्ट पहुंच जाए। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें।